सब सब कैसू में तब सब अच्छी होंगे दोस्तों आज हम इस वीडियो में अब लोगों को दिखाऊंगा कैसे आप बहुत ही आसान तरीके से देख सकते हैं तो इस वीडियो को देखते हैं जी आसान तरीके से दिखाऊंगा कैसे इसको रूट कर सकते हैं देख सकते हैं जो अब लोग को दिखा देता हूं मेरा जो दोनों का वीडियो मैंने डाल चुका हूँ तो जाके नहीं देखे तो देख सकते और दूस्तों मेरे चनल को जुरू सब्सक्रीब कर लिजी किसी दर का विडियोगा टीप श्टीक मॉडिएशन का श्टमाइशन अब लोकल बे लेके आता रहता हूँ तो चलिए उस्तों को द तो चले इस तो देख लेते हैं किस तरह से इसमें जो है टी डॉब लोग कर सकते हैं और इसमें रूट कर सकते हैं तो चले इस तो देखते हैं तो सबसे पहले में आप लोग को बता देना चाहता हूं तो इसके लिए आपको जो है सबसे पहला जो बेसिक चीज लएगा उसको वीडियो भी मना चुका हूँ अगर वीडियो नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं चले इस तो बूर्लोडर कर देने के बाद सिम्पिल आप जो है अब आपको PC पे चलते हैं उसके बाद जो सारी स्टेप बाइस प्रोसेडूर्स में आप लोगो दिखा देता हूँ और आप कर देने के बाद और आपको जो है डिवैस को फास्ट बूर्ड मूट पर लेकर जाना पड़ेगा उसके लिए जो वाल्याम डाउन और पार बटन के एक साथ प्रेस करके रखेंगे तो इमाई बानी का सिम्पिल आ जाएगा उसके बाद पीसी के साथ आपका जो फोन है कर दीजिए दोस्तों देख सकते हैं यह वाला कॉर्ड को हम लोगोंने सिम्पिल कर दिया और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखा दीता हूं तो सबसे पहला वुद्ध लोड़र का अलोग रहना पड़ेगा उसके बाद जो प्रोसेडूर्ट से मैं आपको सिम्पिल अब लोगों को दिखा रहेगा और इसके लिए आपको जो है टी डॉबल परबन राएगा रूट करने के लिए और निचे जो प्लाट्वर्म टूल्स यह दूस्तों आपको एडवी सेटप अगर राइब को इंस्ट्रूल करने के और निचे जो है बेसिकल यह जो हमरा टी दोस्तों पर रिकवरी का फाइल है तो इसलिए अभी जो कोई प्रोब्लेम नहीं है और वेसिकली दूस्तों हमको जो मैं कर रहा हूं आपकी जिए तो सिंपिल प्लाट्वर्म टूल को इंस्ट्ल करके रखाऊ एक्स्ट्रक करके देखें यह प्लाट्रम टूल्स है और दोस प्लाट्वर्म टूल्स है तो सिंपिल जो इमेज फाइल है तो सिंपिल इसको हमको कॉपी करना पड़ेगा और उसको जो प्लाट्वर्म टूल्स है तो वहां पे जाके हम लोग को पेस्ट करना पड़ेगा उस सीड़ाइप के अंदर प्लाट्वर्म टूल्स है तो सिंपिल पर आड्रेस बार में जाएंगे और वहां पर हम लोग कमांड टाइप करेंगे cmd उसके बाद इंटर कर देंगे तो इस तरह से एक कमांड प्रम पर विंडो आपके समने आ जाएगा और उसके बाद हम लोग को फून कानेक्टेड हुआ है कि नहीं PC के साथ सही तरह से तो उसक कमांड है fastboot flash recovery slash मतलब जो स्पेस है उसको देखे जो इमेज का फाइल है तो सिंपिल इसको ड्रैग डाउन कर सकते है या फिर लिग भी सकते है उसके बाद एंटरप्रेस कर दीजे तो जैसे आप इंटरप्रेस करेंगे यहां पर देख सकते sending recovery writing recovery finishing तो इस तरह से आपके साम रिमूट पर temporary boot हो जाएगा और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा और यहां पर जो password का बाणी सिंबल साइन कर सकता है जो password का सो कर सकता मेरा अलड़ी कर चुका तो नहीं आ रहा है तो उसको cancel करके यहां पर नीचे swipe to flash कर दीजिए और उसके बाद वाइप जाएंगे और format data को करना अपको yes करके इसको okay करना पड़ेगा तो इसको करना जरूरी है दूस्तों और मैं एक बार बता देना चाहता हूं तो आपको पूरो data को backup ले लिजिए नाए तो आपको जो set है total data सबको चूड़ जाएगा ठीक है तो उसके बाद home पे जाएंगे और माउंड पे जाएंगे और जिदना सारा यहां पे टीक है सबको हम लोग टीक टीक कर देंगे ताकि जो है आगे जाके कोई problem ना आए ते देख सकते और जैसे मैं कर रहा हूं ऐसे कीजिए दूस्तों तो आपको भी बहुत यास अंतरकी से हो जाएगा और उसके बाद हो जो मैं दे रहा हूं यह बिल्कुल लेटिस्ट आया है दूस्तों और इसमें पहले जो था माइक्रोश्डी कार्ड का सो नहीं कर रहा था वह बाग अप चला गया उसके बाद इंश्टल पे जाएंगे और जो हम लोग कंपेटर से यहां पे पेस्ट किया उसको सिंपिल स्वाप अब आपका नॉर्माई का नॉर्मल लिकवारी ओ आ जाएगा तो यह डिजोवल प्रोगें स्क्रिप्टेस्टन का जब जी फाइल है उसको करना पड़ेगा प्लास उसके बाद दूनाड इंस्टॉल रिबूट टो सिस्टिम तम लोग का फोन में जो है सक्सेस्पुली बू पर इंस्ट्रल कर सकते और जो है जीप फाइल को जो है आपको डिवास को रूट कर सकते तो वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बता दीजिए कुछ प्रोब्लेम हो रहे तो भी बात कर सकते तो थांकि इस तो वीडियो को पूरा देगने के लिए मैं चल्ब को जरू को बढ़ बास में पानी के लिए थांक्यू थांक्यू वाइ गुट रख दो बाई